नमस्कार दोस्तों सुग्दनेट चनल में आपका स्वागत है तो दोस्तों फानिली रॉयल इंफिल्ड अपनी 125 इसी में नई बाइक इंडन मार्केट में जल्दी लॉँच करने वाली है यह हंटर 125 ने के नाम से इंडन मार्केट में लॉँच होगा और यह रॉयल परईसको एक्सों वड़ने को 25 स को खुरी सकती है पूरी डीटेलल से बाइक के वार के बात करेंगे हैं तो फ्रैंट सब्से पहले बात कर लेते हैं अन्खेर रॉलिंफिल्ड को 125cc बाइक लॉंच करने की जरुवत क्या पड़ी तो दरसल यह हुआ है मार्केट में कि आजकल 125cc बाइक में ट्रेंडिंग में तपाई आ गई है मतलब हर आई एक आवाम का बंदा लेना चाहरा है 125cc बाइक क्योंकि वो बाइक आपको लुक्स भी देती है माइनेस भी देती है और आपके पॉकेट पे भी ज़्यादा भारी नहीं पड़ती है तो इस वज़े से रॉलिंफिल्ड भी 125cc केटेगरी की बाइक में अपना जगा बनाना चाहरा है ताकि वो भी इंडयन मार्केट में तलका मचा सकें और उनकी बाइक से वी जादसदा हो इंडयन मार्केट में तो इसक्क वाजा से इनोंने ने रॉलिंफिल हंटर को 125cc से Vetus मेरे अप क्या क्या से एस थे पैक्स मेरे में यूँकि आज तक किसी भी 125 इसी बाइक में नई देखने को मिलेते हैं तो वीडियो बहुत इंट्रस्टिंग हो आने का चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले बात करने थी इस बाइक के फ्रंट लोक की तो इसमें आपको फ्रंट में रेट्रो लोकिंग सर्कुलर शेप का हैड लाइट देखने को मिलता है जिसमें आपको डूल प्रोजेक्टर एलेटी सेटप दे जाता है जो की काफी जादा जानदार लाइटिंग प्रोवाइट करता है वह इस बाइक में आपको स्क्वारी शेप का एनली टन्स इंडिकेटर देखने को मिलेंगे साथी में इसकी 10 ल इसमें सो कर देगा वही बात करने इस बाइक की ब्रेकिंग सिस्टम से उलेकर तो इस बाइक ने आपको फ्रेंट में सिंगन डिस ब्रेक के साथ सिंगन चैनल एबियस का ओप्शन दिये जाएगा वही बात करें तो 120 सेक्षन का मोटा वाइट टायर देखने को मिलेगा जिस वज़े से यह मार्केट में जादा से जादा बॉकाल टाइट करेगा 125 इसी बाइक में और साथी बाइक में safety point of view से engine cut off sensor दिये जाएगा जिससे अगर आपका stand लगा रहे जाता है तो बाइक इंडिगेट करेगी और automatically cut off हो जाएगी फ्रेंड्स फाइनली बात कर लेती उस चीज का जिसका बेसरी से इंतजार कर रहें थे वो तो इस बाइक की pricing इस बाइक का क्या जवर जस प्राइजिंग रखा गया मतलब मान गया रोयल क्यूंट को इस बाइक का एक showroom price मात्र मात्र एक लाख बीस अजार रुपर रखा गया ह जो की काफी एदा affordable है क्योंकि यह बाइक 125 सीकी होने वाली है लेकिन आपको फिल ने 350 सीजी कतर आएगी एक और सबसे महत्र पूर चीज वो थी इस बाइक की launching rate तो वैसे company ने तो कोई official news नहीं दी है लेकिन मेरी चाप से यह बाइक इंडियन मार्केट में 2024 के मिट तक या फ प्रेंग्स आपको कैसी लगी रे नॉय लिट की नई 125 सीजी भाइक अगर अच्छी लगी हो तो एक लाइट जरूर से करना आज पर इतना है नवस्कार तन्यवाद